Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप इस समय देख रहे हैं nios dled video lecture series। इस वीडियो लेक्चर सीरीज में nios dled syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है। इससे पहले के सभी लेक्चर्स आप ज़रूर देखें। इस वीडियो के नीचे ही डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, उस लिंक पर क्लिक करके आप कोर्स 501, कोर्स 502 के अभी तक के सारे लेक्चर्स देख सकते हैं। साथ साथ में एक असाइनमेंट्स के क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको वहां मिलेंगे, उसके लिए भी लिंक है, उस पर भी आप क्लिक करके आंसर्स जान सकते हैं, उत्तर जान सकते हैं उनके। तो आज हम इस लेक्चर में आगे बढ़ते हुए अपने नेक्स्ट टॉपिक को कवर करेंगे, जो कि है कोर्स 502 ब्लॉक 2 का इकाई 7 का 7.2.2, जिसका नाम है बहुकक्षा शिक्षण के प्रबंधन हेतु प्रविधियां। अब देखिए, बहुकक्षा शिक्षण को कठिन समझने का एक कारण यह है कि हम सभी बहुकक्षा स्थिति को एक कक्षा स्थिति की परिचित प्रविधियों द्वारा व्यवस्थित करने का प्रयास करते हैं। यानी कि हम जो ट्राई करते हैं बहुकक्षा को मेंटेन करने का, उसको मैनेजमेंट करने का, वो उसी तरीके से करते हैं जिसमें जिस प्रकार से हम एक कक्षा जो सिंगल क्लास होती है उसकी पैटर्न पे ही करते हैं। जबकि इसमें डिफरेंस ये रहता है कि दोनों ही जो कक्षाएं हैं वो अलग-अलग होती हैं और दोनों के मैनेजमेंट में कुछ उसको व्यवस्थित करने में एक अलग तरह की कहना चाहिए एक टेक्निक अपनानी पड़ती है। यह मुख्य रूप से इस बात पर निर्भर करता है कि हम विभिन्न कक्षा के संदर्भ में विभिन्न टाइप के जो शिक्षण हैं, यानी कि जो पढ़ाने की टेक्निक है या प्रबंध प्रबंध करने के या मैनेजमेंट के जो आपकी जो एबिलिटी है या जो योग्यता है उसका उपयोग कितनी बेहतर तरीके से करते हैं। हम विभिन्न कक्षाओं के संदर्भ में इन चीज़ों को जानते हैं। यह विश्वास है कि बहुकक्षा शिक्षण का प्रबंधन एक कक्षा प्रबंधन से कठिन है। हम जानते हैं कि बहुकक्षा को मेंटेन करना मुश्किल है और इसके कुछ विशेष कारण पर आधारित नहीं है ये, क्योंकि और कक्षा संदर्भ की बात करें तो कोई भी हो, चाहे एक कक्षा या बहुकक्षा, सबसे महत्वपूर्ण ये है कि इस बात पर बल देने की कि प्रत्येक विद्यार्थी प्रभावी ढंग से सीख सके, यानी सीखने पर अधिक बल हो। और कक्षा शिक्षण के प्रभावी प्रबंधन और पारंपरिक शिक्षा केंद्रित उपागम की तुलना में अधिगम केंद्रित उपागम को इसमें अधिक उपयुक्त माना गया है, यानी कि जो लर्निंग बेस्ड अप्रोच है उसको अधिक माना गया है, जहाँ कि वो टीचर सेंटर का अप्रोच, जहाँ शिक्षक ही सब कुछ होता है उसकी कंपेयर में। तो बहु शिक्षा बहुकक्षा शिक्षण के प्रबंधन में और बहुस्तरीय शिक्षण के प्रबंधन में अधिगम आधारित उपागम को ही, यानी कि लर्निंग बेस्ड अप्रोच को ही महत्वपूर्ण है। उसको किस तरह से करना है, इसके चार बिंदु बताए गए हैं। कक्षा कक्ष का संगठन, विद्यार्थियों को समूह बनाना, अधिगम सामग्री का प्रावधान और अधिगम स्थिति की योजना बनाना। अब कक्षा कक्ष के संगठन की बात यह है कि अपने अनुभव के आधार पर आप जानते हैं कि पढ़ाना और सीखना को प्राथमिकता को बढ़ावा देने के लिए कक्षा कक्ष का संगठन एक महत्वपूर्ण चीज़ है, यानी विशेषकर बहुकक्षा की स्थिति में, यानी कि जब ऐसी क्लासेस लगाई जाती हैं मल्टीग्रेड, तो अपने कक्षा शिक्षणों के अनुभव को याद करके आप कुछ प्रश्नों के जवाब अपने आप से मांगें, जैसे कि प्रभावी अधिगम के आ, को आसान बनाने के लिए, यानी कि सीखने को आसान बनाने के लिए आप क्लास में उपलब्ध साधनों का उपयोग किस तरह से करते हैं, विद्यार्थी एक दूसरे में एक दूसरे के साथ किस तरह से एक दूसरे से बातचीत करते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, एक अच्छा वातावरण निर्माण करते हैं। अगला पॉइंट है विद्यार्थियों के अधिगम सहजीकरण हेतु कौन-कौन सी सामग्री का आप इस्तेमाल करते हैं, यानी कि उनको सीखने को सरल बनाने के लिए उनको कैसी सामग्री को उपयोग करना चाहिए, उसको कैसे आसानी से उपयोग कर सकते हैं, इस बात पर ध्यान देते हैं। इन सभी प्रश्नों के लिए आपके उत्तर निम्नलिखित से संबंधित हो सकते हैं। कक्षा में आप बैठने की व्यवस्था हो, कुर्सी की मेज की व्यवस्था हो, बोर्ड की व्यवस्था हो, विद्यार्थियों के लिए क्रिएटिव कार्य जो रहते हैं उनके उनका प्रदर्शन करना हो, और विद्यार्थियों की जो भी एक्टिविटी है चाहे वो व्यक्तिगत हो या सामूहिक, उसको कैसे व्यवस्थित करना है, ये सब आता है। यदि आप पाठ को कितना अच्छे से तैयार कर लें, परंतु एक ख़राब कक्षा कक्ष का संगठन उसको ख़राब कर देता है, यानी कि तो कक्षा का मैनेजमेंट एक तरह से उसका संगठन किस तरह से आप इस्तेमाल कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, क्या क्या चीज़ें उसमें जोड़ते हैं। अगला है स्थान का व्यवस्था। एक बहुकक्षा के लिए स्थान एक महत्वपूर्ण चीज़ है। स्थान क्योंकि इसमें कई क्लासेस को एक साथ पढ़ाना होता है, तो कौन सा क्षेत्र कौन सा कोना किस चीज़ के लिए रहेगा, क्या व्यवस्था होगी, ये हमको ध्यान देना चाहिए। इसके संबंध में एक डायग्राम आपको दिखाया गया है जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। इस डायग्राम को आप देखें जहाँ पर आपको बताया गया है कैसे बोर्ड, किस तरफ बोर्ड लगाया गया है, किस तरफ शिक्षक का कोना है, किस तरफ अभिभावकों का क्षेत्र है, कहाँ पर पढ़ाने का कोना है। तो इस तरह से एक बनाया गया है और इसमें कुछ पॉइंट बताए गए हैं। बहुकक्षा शिक्षण कक्षा कक्ष में स्थान की व्यवस्था करते समय निम्न बातें ध्यान दें। पहला है विद्यार्थी बिना एक दूसरे को बाधा पहुंचाए आराम से एक दूसरे के साथ ग्रुप में पढ़ें। कक्षा कक्ष में खिड़कियां, प्रदर्शित बोर्ड जो ढके जाने की व्यवस्था है, आग बिजली पाने की बेसिक माफ़ कीजिएगा, जो आग प्रकाश की व्यवस्था है, जो हवा आने जाने की वेंटिलेशन की व्यवस्था है वो अच्छी हो, आवश्यकता हो और जब भी कभी आवश्यकता हो शिक्षकों और विद्यार्थियों को समूह के बीच में उपयुक्त स्थान हो मूव करने के लिए, एक दो इधर उधर होने के लिए, बोर्ड और जो सामग्री के कोने हैं वो भी व्यवस्थित हों, अभिभावकों के लिए एक अलग अलग कोना हो जिससे कि प्रश्नों का कोना हो विद्यार्थियों के उपयोग के लिए, जिससे कि ये सारी चीज़ें व्यवस्थित हो। तो ऊपर जो डायग्राम है उसी को यहाँ समझाया गया है। आगे बताया गया है बैठने की व्यवस्था। तो साधारणतः एक कक्षा शिक्षण में आप विद्यार्थियों के बैठने के लिए कई तरह की व्यवस्था करते हैं। ये हम पहले भी देख चुके हैं कि अलग-अलग चीज़ों के आधार पर, क्रियाकलापों के आधार पर किस तरह से बैठने की व्यवस्था की जाती है। तो बहुकक्षा की स्थिति में भी यही प्राथमिकता रहेगी, विभिन्न कक्षाओं को एक ही कक्ष में किस तरह से बिठाला जाए, किस तरह से स्थान का उपयोग किया जाए, बैठने की व्यवस्था की जाए, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। बहुकक्षा कक्ष में बैठने की व्यवस्था इस बात पर निर्भर करती है कि आप कौन सी अधिगम क्रियाओं की योजना बनाते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि आप किस टेक्निक से पढ़ा रहे हैं, क्या करा रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है और अन्य अन्य परिस्थितियों में अलग अलग तरीके से इस चीज़ को विभाजित कर सकते हैं। और इसमें जैसे कि ऊपर भी डायग्राम में बताया आपको, पहले के डायग्राम में कि किस तरह से बैठने की व्यवस्था की गई थी, तो उसी आधार पर कर सकते हैं आप। और भी कई आधार इसमें बताए गए हैं, वो हम जानेंगे आगे। विद्यार्थी अपनी इसमें कुछ व्यवस्थाओं को देखेंगे, जैसे विद्यार्थी अपनी कक्षा अनुसार अलग पंक्तियों में एक ही बोर्ड की तरफ मुंह करके बैठ सकते हैं, या बोर्ड के सम्मुख इस तरह से बैठाला जाए कि वो इसे देख सकें। प्रत्येक कक्षा के सामने आवश्यकता और अनुसार खड़ा हो सके शिक्षक, और सभी शिक्षक विद्यार्थियों पर नज़र रख सके। शिक्षक तथा विद्यार्थियों के बीच आमने सामने की जो भी क्रियाएं हैं, जो भी एक्टिविटीज़ हैं, वो सुविधाजनक तौर पर हो सके। तो इस तरह की चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और इसमें कुछ डायग्राम्स बताए गए हैं। यहाँ पर फर्स्ट डायग्राम आप इसमें देख सकते हैं स्क्रीन पर। एक बैठने की व्यवस्था दिखाई है, कैसे बोर्ड है, कैसे शिक्षक सामने बैठा हुआ है, और कक्षा एक, कक्षा दो और कक्षा तीन रो वाइज सामने बनाई गई हैं। तो एक स्थिति ये बताई गई है। अब इसमें दूसरी स्थिति ये है कि जैसे कि आप देख रहे हैं दूसरे डायग्राम में, यहाँ विभिन्न कक्षा के विद्यार्थियों को अधिगम गतिविधियों में शामिल किया जाता है इस तरह की बैठने की व्यवस्था में। और जब शिक्षक किसी कक्षा में पढ़ा रही हों तो अन्य कक्षा के विद्यार्थियों को एक दूसरे की स्वाध्ययन और समूह प्रक्रियाओं, यानी कि जो वो एक्टिविटी कर रहे हैं एक दूसरे से इन्वॉल्व हो सकें, इस तरह से रहता है। और दूसरे जो चित्र तीन यानी कि जो इसमें बताया गया है, ये इसमें और मौखिक कार्य का संचालन विशेषकर भाषा को अधिगम सरल बनाने के लिए सुविधाजनक हो जाता है, इस तरह से बताया गया है। आगे 7.4 में एक व्यवस्था दर्शाई गई है चित्र में, जो आपको दिखाई दे रहा होगा। इसमें तीन कक्षाओं को एक साथ समाहित किया गया है, कक्षा एक, कक्षा दो और कक्षा तीन। तो एक व्यवस्था ये है, ये आप स्ट्रक्चर से देखते हैं शिक्षक की बैठने की व्यवस्था कहाँ है इसमें और कैसे है, और इस तरह से आप देख सकते हैं। तो ये मैनेजमेंट बताए गए हैं किस किस अलग अलग तरह से आप बहु कक्षा में क्लासेस को मेंटेन कर सकते हैं, बोर्ड कहाँ होगा। और सेवन अगले डायग्राम में बताया गया है दूसरे इस व्यवस्था में कि जहाँ पर तीन कक्षाएं हैं सेवन पॉइंट फाइव में अर्धवृत्ताकार आकार में आप शिक्षक और बोर्ड के सम्मुख बैठे हुए हैं विद्यार्थी, और इस प्रकार की व्यवस्था सामान्य गतिविधि संचालन में मदद करती है, जैसे कि कहानी सुनाना, खेल खिलाना, मॉडल्स का प्रदर्शन करना। तो इस तरह की टेक्निक का इस्तेमाल होता है बैठालने की। <clears throat> तो बेसिकली यही बताया जा रहा है कि आप किस चीज़ को क्या कर रहे हैं उसके हिसाब से अरेंजमेंट चेंज करें क्लास का, ये बताया गया है। आगे और ये डायग्राम्स आप देखें, यहाँ पर बताया गया है तीन क्लास हैं, इस तरह से बोर्ड कहाँ पर है। इसमें विभिन्न कक्षाओं के माध्यम से उनको मिलाकर भिन्न भिन्न योग्यताओं के आधार पर यहाँ पर विद्यार्थियों को एक समूह में बिठाया गया है और बैठने की ये व्यवस्था की गई है। योग्यताओं के आधार पर मतलब उच्च योग्यता वाले, थोड़े उससे औसत योग्यता वाले और कम योग्यता वाले के आधार पर ऐसे आप डिवाइड कर सकते हैं। और बहुकक्षा में विद्यार्थियों को बैठने के लिए बैठने के लिए उपरोक्त ढंग उदाहरण स्वरूप बताया गया है, जैसे कि जिनको बहु कक्षा स्थितियों को प्रयोग में लाया जा सकता है। तो इस तरह की जो सिटिंग अरेंजमेंट्स हैं आपको बताए गए हैं, कुछ क्लास वाइज, कुछ योग्यता के आधार पर। तो ये हम आगे और जानेंगे, ये डायग्राम्स आप देखकर समझ सकते हैं इसमें। और एक विद्यालय से दूसरे विद्यालय से भिन्न होता है, क्रियाकलाप की आवश्यकता, उपलब्ध आधार, स्थान सब कुछ अलग हो सकता है। और आरामदायक तरीके से बैठने हेतु कक्षा के बाहर भी बैठने की आप व्यवस्था कर सकते हैं आवश्यकता पड़ने पर। और बच्चों के लिए लकड़ी का मॉडल बनाना, पेंटिंग कार्य या लेखन के कार्य या इस तरह की कोई चीज़ें हों जिसमें आप कक्षा के बाहर भी आप इसकी तरह की व्यवस्था कर सकते हैं। और इसमें बस ये होना चाहिए कि सुविधा सीखने में आसानी हो, उनको कोई दिक्कत पेश ना आए। और इसमें कुछ पॉइंट बताए गए हैं, जैसे कि विद्यार्थियों के समूह बनाना। समूह बनाने का मतलब है ग्रुप्स में आप डिवाइड कर दें, जैसे कि जैसे दूसरों के साथ सहयोग करना, सामूहिक निर्णय लेना, दूसरों के साथ विचारों को स्वीकार करना, बांटना, नेतृत्व की भूमिका करना, ये सब ग्रुप में बैठाने से एक इस चीज़ों में मजबूती आती है, ये हम पहले भी जान चुके हैं। और इस आधार पर बहुकक्षा शिक्षण को अधिक तरीके से, अधिक बेहतर तरीके से संचालित किया जा सकता है। अब बहुकक्षा स्थिति में कई प्रकार के ग्रुप बनाए जा सकते हैं, उसमें से कुछ इस प्रकार बताए गए हैं, जैसे कि आप कक्षा आधारित ग्रुप बना दें, समूह कर दें, जो मैंने पहले ही बताया कि आप जो भी कक्षाएँ हैं, जैसे कक्षा एक, कक्षा दो हिसाब से दो और तीन को एक साथ मिला दें, तो मतलब इसमें ये बताया गया है इस तरह की क्रिया में समूह बनाने से कक्षा आधारित ग्रुप बना सकते हैं। और एक कक्षा बहुकक्षा शिक्षक होने के नाते आप बार-बार तीन समूहों को व्यवस्थित कर सकते हैं, तो आवश्यकता अनुसार उसमें चेंज कर सकते हैं और बैठा सकते हैं कक्षा के अनुसार। और उदाहरण इसमें बताया गया है, जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हैं, यहाँ पर एक कक्षा एक को अलग किया गया है, दो और तीन को साथ में बैठाया गया और फोर और फिफ्थ को साथ में बैठाया गया। तो ऐसे आप ग्रुप कर सकते हैं। इसमें ये बताया गया है क्लास वाइज, सिंपल है पॉइंट, ऐसा कोई मुश्किल नहीं है। और आगे उदाहरण दिया गया है, देखिए एक और जिसमें कक्षा एक की गई है, दो और तीन और चार पाँच, ये बिल्कुल सेम है। शिक्षक एक तीन क्लासेस को यानी कक्षा एक और दो तीन के ग्रुप को पढ़ा रहा है, एक शिक्षक फोर और फाइव को हैंडल हैंडल कर रहा है। तो इस तरह से मेंटेन कर सकते हैं। तो यहाँ बताया गया है मतलब किस हिसाब से आप दो शिक्षक हुए तो कैसे मेंटेन करेंगे पांच कक्षाओं को, तो इस हिसाब से ये यहाँ पर चीज़ें बताई गई हैं। और एक और आगे डायग्राम बताया गया है, कक्षा एक को यहाँ अलग किया गया है और इसमें जो दूसरा शिक्षक है वो कक्षा दो तीन और चार पाँच को पढ़ा रहा है, कक्षा एक को ही प्राथमिकता देते हुए केवल एक शिक्षक हैंडल कर रहा है। तो अलग-अलग आवश्यकताओं के अनुसार यहाँ पर इस तरह से आप कर सकते हैं। अब ये डिपेंड करता है, यहाँ पर बताया गया है, इसको आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा आपको कि क्या इसमें सिस्टम है। तो यही इसमें बताया गया है। अब योग्यता आधारित समूहन में ये हो जाता है कि यहाँ पर योग्यताओं के आधार पर डिवाइड बनाया जाता है क्लासेस को।
साधारणतः बच्चे बहुत अधिगम अनुभव और बहुत सी चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हैं। और इस संदर्भ में योग्यता शब्द का अर्थ है कि अर्थ विद्यार्थियों के अधिगम क्षमता को है, यानी कि उच्च योग्यता वाले थोड़े जो जल्दी समझ लेते हैं, जिनका मेंटल लेवल अच्छा है, औसत वाले और निम्न वाले, इस तरह से आप इनको डिवाइड करके इनको एक ग्रुप्स में बांट सकते हैं। तो विद्यार्थियों की योग्यता के आधार पर दो प्रकार की योग्यता के ग्रुप बनाए जा सकते हैं, बेसिकली समान योग्यता वाले और मिश्रित योग्यता वाले। तो समान मतलब जिसमें कॉमन एक जैसे हैं, जिनका मेंटल लेवल अच्छा है, जो एक जैसे स्तर पर सोचते हैं, उनको आप कर दें, या औसत वालों को योगों को एक ग्रुप ग्रुप बना दें। तो जो समान जैसी योग्यता है उसके हिसाब से ग्रुप बना दें। और मिश्रित में ये होता है कि सभी को मिक्स किया जाता है, हर योग्यता वाले विद्यार्थी रहते हैं इसमें। और इसमें काफ़ी फ़ायदा भी होता है इस प्रकार की योग्यता में, विभिन्न विषयों से भिन्न हो सकती है कक्षा में विद्यार्थी एक विषय में ऐसी योग्यता वाले समूह बनाते समय आपको उनके अधिगम स्तर की उपलब्धि और चीज़ों की पहचान होना आवश्यक है, ताकि वो उसमें मिसमैनेजमेंट ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि उनमें कहना चाहिए निगलेक्शन की भावना आए कि वो किसी तरह से कम है कोई भी विद्यार्थी किसी से। तो ये मिश्रित ग्रुप भी आप बना सकते हैं। अब आज मैं इसमें बताया गया है समान योग्यता वाला समूह। जब आप समान योग्यता वाले समूह का निर्माण करते हो, आपको प्रत्येक समूह में उपयुक्त जो सामग्री है, जो पाठ है, उसको योग्यता के आधार पर बनाने में उसी के अनुसार संचालित करना होगा। और इस विषय में न्यूनतम ये कोशिश करनी चाहिए जो न्यून निम्न योग्यता वाले हैं उनको न्यूनतम स्तर का योग्यता और शिक्षा मिले, और उच्च योग्यता वाले अपने विषयों को और अधिक मजबूत बना सकें। ऐसा ना हो कि उनके साथ उनमें कमी कमी आ जाए या उच्च वालों में कमी आ जाए और निम्न वाले भी वहीं रहें। तो एक दोनों का डेवलपमेंट होना चाहिए। समान योग्यता समूह के महत्वपूर्ण लाभ ये हैं कि विद्यार्थी अपनी गति अनुसार अध्ययन कर सकते हैं और गणित, भाषा जैसे विषयों पर सामूहिक क्रियाकलाप कर सकते हैं। विद्यार्थी एक दूसरे से सहयोग कर सकते हैं, समान रूप से अवगत रहते हैं। मंद विद्यार्थियों के लिए पाठ नियोजित और तेज़ी से सीखने के लिए पाठों को बेहतर बनाया जा सकता है। सबसे बड़ी हानि इसमें यह है कि इसमें यानी समान योग्यता वाले जो भी अगर हम ग्रुप बनाते हैं तो समान योग्यता वाले में जो उच्च कहना श्रेणी के जो विद्यार्थी रहते हैं वो उच्चतर ही रह जाते हैं और निम्न वाले निम्न के निम्न वाले विद्यार्थियों को जब श्रेणी में वर्गीकृत कर दिया जाता है तो वो अपने आप में हीन भावना ग्रसित हो जाते हैं कि एक हमको ऐसी श्रेणी में रखा गया। तो कई बार दिक्कत पेश आती है। और जो मिश्रित योग्यता समूह जब बनाते हैं तो वो कहीं ना कहीं बेहतर है, क्योंकि इसमें विभिन्न प्रकार के स्तर के विद्यार्थी रहते हैं, अलग अलग तौर पर वो विचारों का आदान प्रदान करते हैं, सीखते हैं, समझ बनाते हैं, भिन्न भिन्न योग्यता ग्रहण करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, कई प्रोजेक्ट कार्य में सहायता लेते हैं। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। लेकिन इसमें जो मिश्रित योग्यता है वो इस कंपेयर में ज़्यादा बेहतर रहेगी बहुकक्षा की स्थिति में। हालांकि दो तकनीक हैं, तो इसमें कुछ पॉइंट बताए गए हैं, तो ध्यान रखें। समूह छोटा होना चाहिए, समूह में अंतरक्रियाओं के लिए अधिक समय होना चाहिए, आवश्यकता विभिन्न प्रकार के समूह बनाए जा सकते हैं, मंदबुद्धि के विद्यार्थियों को कभी लेबल नहीं करना चाहिए, पिछड़े हुए विद्यार्थियों को अच्छा वातावरण देना चाहिए, समूह के सभी विद्यार्थियों की सहभागिता का ध्यान रखना चाहिए। तो इस तरह के कुछ पॉइंट इसमें बताए गए हैं। तो इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। इस वीडियो को आप लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हर लेक्चर आप तक पहुंचता रहे।